और संसत की सुरक्षा में चूक से जुडी सबसे बड़ी ख़बर सामने आ रही है दिली पुल सूतरों के मताबिक अभी तक की जाच में ललित जाक के मास्टर माइंड होने का शक जताया जा रहा है पुश्टाच में जानकारी मिली है कि ललित जाक के कहने पर 13 दिसंबर की तारीख तैकी गई थी ललित जाने सभी को गुरुग्राम में मीटिंग के लिए बुलाया था ललित जाने ही कलर अचाक का वीडियो मुबाइल में शूट कर सोशल मीडिया पर अपलोड किया था और इ परार हो गया जिसकी तलाश फिलाल पुलिस को है क्योंकि इस पूरे मामले का मास्टर माइंड अगर किसी को कहा जा रहा है तो वो ललित जा है उसके मास्टर माइंड होने का शक है और कई ऐसे सुबूत भी मिले हैं 13 दिसंबर की तारीख जो तैकी गई वो भी उसी के कहने पर होई थी और इंविस्टिकेशन एजिंसी के लिए एक बड़ा मुद्दा भी है कि तेरे तारीख को ही इस तरह की घटना आखिर क्योंकि गई और मास्टर माइंड के तौर पर ललित जा का नाम सामने आ रहा है हम आपको बताते हैं कि दरसल यह ललित जा है कौन आरोपी ललित जा का साजिश में मुख्य रोल माना जा रहा है और मास्टर माइंड होने का इस पर शक है वहीं उसी ने पूरे हंगामे का वीडियो भी बनाया और इसके बाल अपने तमाम सातियों के मुबाइल फोन लेकर के ललित जा फरार हो गया था जानकारी के मताबिक आरोपी ललित पत्रकारों की भीड में भी शामिल था और इस साजिश में सभी को इकठा करने में भी उसकी बहुत एम भूमी का रही है आरोपी ललित बिहार का दरसल मुख्य रूप से रहने वाला बताया जा रहा है और पश्चिम मंगाल में वो शिक्षक भी था लेकिन उसके वामले में फरार अरोपी ललित जा के बारे में दिल्ली पुलस की स्पेशल सेल को एक बड़ा इंपुट मिला है पुलस को पता चला है कि ललित दिल्ली से भागकर राजिस्थान के निमराना में छिपा है स्पेशल सल की टीम जब निम्राना के गंडाला गाउफ पहुंची तो ललित वासे फरार हो गया था इस वक्त स्पेशल सल की दो टीमें ललित जाको ढूडने में जुटी होई है ललित के हिसार में भागने की आशंका भी जताई जा रही है इसलिए कई टीमे राजस्थान के निम्राना और हर्याना के हिसार में लगातार उसको पकड़ने के लिए छापे मारी कर रही है इस पूरे मामले का अगर कोई एक मास्टर माइंड है कोई सूत्रधार है तो वो ललित जाय जिसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे है और फिलाल कोशिश यही पुलस की कि उसे जल्द से जल्द गिरफ्ट में लिया जाए और इसी से जुड़ी एक और बेहद हैम और बड़ी खबर आ रही है संसद में सुरक्षा चूक मामले में आरोपी ललित जा की वाटसेप चैट भी सामने आई है जिसमें वो किसी को जानकारी देता हुआ दिखाई दे रहा है इस चैट पर वो वाटसेप पर वीडियो को सुरक्षित रखने की बात लिखता हुआ दिखाई दे रहा है पुलिस ललित जा की वाटसेप चैट की जाच में जुटी हुई है अरोपी ललित जा ही सबके मोबाइल फोन लेकर के फरार हुआ है और संसत चूक मामले में आरोपी ललित जा अब भी लगातार फरार है इसी ने वीडियो बनाया है और ये बात अब जाहिर हो रही है की ये मास्टर माइंड हो सकता है क्योंकि ये अब तक के सामने नहीं आया और इसकी गिरफतारी के बाद बहुत कुछ साफ हो सकता है जो तस्वीर सामने आ रही है ये बेहत खास है जो वाटसेप चैट है ये है ललित जा की जो खुद अब फरार चल रहा है जिसमें वो इस वीडियो को सेव रखने की बात कहता दिखाई दे रहा है ये सबसे एहम बात भी है कि ललिट जा जो लगातार फरार है एजेंसीस लगातार छापे मारी कर रही है और आसपास के कई राज्यों में ये चापे मारी हो रही है जहां उसकी मौझूदगी की आशंका होती है वहां से फरार हो जाने की भी आशंका लेकिन पुलिस उसकी लगातार तलाश कर रही है और इस वक्त बड़ी खबर नियूज एट इन इंडिया पर लोगसभा से कुल 11 सांसद सस्पेंट किये गए हैं बड़ी जानकारी लोगसभा की कारवाही में बाधा पहुंचाने का उनके उपर आरोप है और ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं कि 6 और सांसद सस्पेंट कर दिये गए यानि कुल 11 सांसद निश्काशत किये गए हैं लोगसभा की कारवाही में बाधा पहुंचाने का इनके उपर आरोप जिसके तहत उन पर ये आक्शन लिया गया है और उन्हें वहाँ से सस्पेंट कर दिया गया है कारवाही के दौरान बाधा पहुंचाने का आरोप इन सभी सांसदों पर तो 6 और सांसद यानि कुल जो है वो 11 सांसद सस्पेंट कर दिये गए हैं इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे है निउस एट इन इंडिया पर लोगसभा से अब तक 11 सांसद सस्पेंट किये गए हैं लगातार लोगसभा की कारवाही जब चल रही थी तो बाधा पहुंचाने का काम उनके द्वारा किया गया और ऐसे में उन पर आक्शन लेत अब कुल मिलाकर 11 को सस्पेंट कर दिया गया है कौन-कौन अब इसमें शामिले किस तरह क्या रोफ इन पर लगे देखे कुल 11 सांसद है पाच पहले सस्पेंट हुए थे दो बजे की कारवाई जब शुरूई थे और तीन बजे की कारवाई जब शुरूई है उसके बाद 6 और सांसदों को सस्पेंट कर दिया गया इसका मतबए 11 सांसद है इसमें प्रमुक नाम जो है कनी मोई, रम्या हरिदास, इसके अलावा हाई भी इडन ये सब सांसद हैं जिनके उपर आरोफ है कि स्पीकर के मुताबिक वो लगातार सदन में हला कर रहे थे और अपनी जो वेल है वो छोड़ कर स्पीकर के जो चेर है उसकी ओर आ रहे थे और इन बातों को संग्यान में लेते वे स्पीकर का ये कहना था इन सांसदों ने संसदी मर्यादा का दियान में नहीं रखा और इस वज़े से इनको सस्पेंट किया है यहीने डेरेको ब्रैन को भी इसी तरीके के बरताओं के कारण राजसभा से भी नि सांग के चलते उन्होंने अपनी यह मांग उठाई और स्पीकर के सामने गए जब बरताओ स्पीकर को अनुचित लगा अबिद बने रहे हैं हमारे साथ प्रियंका आरोपियों को पेश किया जा रहा है अब कोर्ट में किस तरीके से यह पहली तस्वीरे सामने आ रही है प्र आरोपी उनको यहाँ पर आया जा सकता है ऐसे वह अचानक खल्चल बढ़ने के बाद हमें भी ऐसा लगा कि शायद वो आ गए लेकिन अभी फिलाल फॉल साम है लेकिन जैसे ही वो यहाँ पर आते हैं हम तमाम दश्रकों तक उसकी जानकारी बहुचाएंगे प्रशान यह सबसे एहम बात भी है कि तमाम वो आरोपी जिनकी गिरफतारी हुई है आज उन्हें कोर्ट में पेश किया जा रहा है और यह तस्वीर जो आप देख रहा है इस वक्त अपने टीवी स्क्रीन पर निउस एट इन इंडिया पर यही वो तस्वीर जिसके लिए इतनी गहमा गहमी हुई कुछ सांसदों ने पकड़ा उनकी पिटाई भी किये और अब यह ताजा विजवल इस वक्त के यह सीधी तस्वीर हमारे दर्शक इस वक्त देख रहे हैं किस तरह से आरोपियों को लेकर जाया जा रहा है पट्याला हाउस कोर्ट हमारी सहयोगी प्रियंका पाल लगातार बनी हुई है पट्याला हाउस कोर्ट के सामने ही और यह वो आरोपिय हैं जिन्होंने कुछ दिन पहले इस तरह की पूरी प्लैनिंग की और उसके बाद संसद भवन में दाखिल हुए दो साथी संसद भवन के भीतर पहुंसते हैं स्मोक केंडल जलाते हैं रं अब उनसे पूछताच की गई है कोर्ट में आज पेशी है दिल्ली के पट्याला हुस कोर्ट में इन आरोपियों को पेश किया जा रहा है लेकिन सवाल ये कि क्या यही इस पूरी योजना को बनाने वाले थे या फिर इनके और कुछ मास्टर माइंड थे हाला कि ललिद जह अब भी फरार चल रहा है जिसकी तलाश की जा रही है जिसकी वाट्सअप चैट भी सामने आने के दावक किये गए हैं लेकिन खास बात ये कि ये इस वक्त की एक ताज़ा तस्वीर एहम तस्वीर है आरोपियों को पट्याला हाउस कोट लेकर जाया जा रहा है कई सवाल है जो इनसे पूछे जाने हैं इसलिए इनकी रिमांड की भी मांग की जाएगी पूछताच इनसे आगे बढ़ेगी कि आखिर तेरे तारीख क्या महद जित्ते फाक थी इस तरह की वारदात को अंजाम देने के लिए या एक सो चीज समझी रणनीती के तहत तेरे तारीख को ज झाल